Hi guys, welcome back to Ranjna's kitchen. मैं हूँ रंजना और आज बनाने जा रही हूँ एक डिलीशियस सी मिठाई, बहुत ही टेस्टी है खाने में, लेकिन इसका नाम समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या रखूँ। वैसे एक चीज़ सोची है कि इसका नाम मैं रखूँ nariyal wale shakkar pare। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इसका नाम क्या होना चाहिए। तो चलिए फिर जल्दी से शुरू कर लेते हैं बनाना। इस यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़ा बॉल जिसमें डाल देना है एक कप के करीब मैदा। मैदा छना हुआ ही लेना है। मेरा मैदा थोड़ा सेट हो गया था, डिब्बे में छान के रखा था, जिसकी वजह से वो जल्दी निकल नहीं पा रहा था। तो एक कप मैदा मैंने डाल दिया है बोल में। मैदा मैंने डाल दिया है। मैदा डालने के बाद हाफ कप डालना है सूजी। सूजी डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। चौथाई कप डालेंगे। पहले डाल देना है मुझे इलायची का पाउडर। पाँच छः इलायची को कूट लिया है, उसका पाउडर डाल दिया है। और अब डाला है मैंने चौथाई कप के करीब में डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। सभी को मिक्स कर लेना है। इसके बाद अब हमें इसमें डालना है चौथाई कप घी। घी भी चौथाई कप जाएगा क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इससे और बहुत ही करारे क्रिस्पी बनेंगे ये। तो इसके बाद मुझे डाल देना है इसमें चीनी पिसी हुई, ज़्यादा नहीं डालनी है, दो चम्मच ही डालेंगे हम, बड़े चम्मच से भर के डालेंगे दो चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है। और मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद फिर थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए इसका डो लगा लेंगे। ये मैंने डाल दिया है बेकिंग पाउडर, जो कि मैंने चौथाई चम्मच लिया है। और अब इसको दूध से गूंद लेना है अच्छे से आटा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी मिठाई बनती है। आप खाएंगे तो आप कहेंगे कि वाकई में बहुत अच्छी है। ये मैंने खुद से इन्वेंट की हुई है, तो इसीलिए मुझे इसका नाम भी नहीं पता था कि क्या नाम रखूं। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि इसका नाम मैंने जो रखा वो सही है या नहीं है। आप बताएंगे तो मैं वही नाम इसका दूंगी, ज़रूर बताइएगा। इसको सेट होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अभी इधर मैंने देख लिया है कि ये सेट हो गया है, आटा हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है, बाइंड हो रहा है, बहुत अच्छे से फूल भी चुका है सूजी और बाइंडिंग अच्छी है। तो अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है गैस पे और इसका एक पतला रोल बना के मैंने नाइफ़ की हेल्प से कट किया है और ज़्यादा कुछ तामझाम ना करते हुए बस उसी लोई को उठा के हथेली के बीच फ्लैट कर देना है। कोई और डिज़ाइन दे सकते हैं आप, मेरे समझ में यही डिज़ाइन आई तो मैंने डाल दिया। और तेल को जो है ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम हॉट होना चाहिए। बहुत तेज़ गर्म होगा तो ये जल जाएंगे और बहुत ज़्यादा स्लो होगी फ्लेम तो ये बिखर जाएंगे। अभी आप देख सकते हो किस तरह से रोल मैं कर रही हूँ। बस पतला रोल बनाना है और नाइफ़ की हेल्प से थोड़ा सा तिरछे तिरछे कट कर लेना है। तिरछे तिरछे कट करने से एक शेप बहुत अच्छा आ जाता है। तो इस तरह से आप चाहें इनको नारियल वाले बिस्किट भी कह सकते हैं। अगर आप ऐसे खाएंगे तो ये बहुत लाइट मीठे रहेंगे और ये बिस्किट की तरह भी तैयार होंगे। लेकिन मैंने थोड़ा सा चाशनी में इनको डिप किया था, इसलिए क्योंकि थोड़े से और मीठे हो जाएं और अच्छे भी लग रहे थे। तो ये वीडियो बहुत दिनों से मेरे पास पड़ी हुई थी, अब जाके मैं डाल पा रही हूँ गाइस। तो इसके लिए सॉरी, क्योंकि ज़्यादा दिन बाद वीडियो पड़ रही है। कब मैंने बनाए थे और अब जाके वीडियो डाल पा रही हूँ, कुछ रीज़न बस नहीं डाल पा रही थी, बस और कुछ नहीं है। तो आप देख सकते हो ये गोल्डन हो गए हैं। इनको मैं गोल्डन होने पर ही निकालूंगी, जब अच्छे से गोल्डन हो जाएंगे। तो एक बैच मैंने निकाल लिया है, सेकंड बैच भी मैंने डाल दिया है। अभी इसको थोड़ी देर और पकने देना है। जब तक उधर वो पक रहे तब तक मुझे चाशनी की तैयारी कर लेनी है। मैंने कुछ पहले बनाया था जिसकी चाशनी मेरे पास थोड़ी सी पड़ी हुई थी, तो ये कलर नहीं पड़ा हुआ है, इसमें केसर पड़े हुए थे इसलिए ये पीली है। तो अभी इसमें मैं डाल दूँगी पूरा एक कप चीनी, हाफ कप से लिया है तो इसलिए दो बार डाली है मैंने। और थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और चाशनी तैयार कर लेंगे, क्योंकि साथ साथ दोनों चीज़ें तैयार होती रहें। ये आधी कप पानी डाल देना है, आधी कप से थोड़ा सा ज़्यादा, चौथाई कप से ले रही हूँ इसलिए। इधर मेरे पक के तैयार हो गए हैं और चाशनी भी लगभग लगभग पक चुकी है, चढ़ा दिया है मैंने। एक तार या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस थोड़ी सी चिपचिपी हो जाए वही चाशनी चाहिए, क्योंकि मुझे इनको डाल के बस निकाल लेना है, ज़्यादा देर चाशनी में नहीं रखना है। तो ये बहुत ही टेस्टी सी डिलीशियस सी मिठाई तैयार हो जाएगी। गाइस माइंड मत करिएगा, मेरी चूड़ियों को मत माइंड करिएगा, क्योंकि ये दीपावली की वीडियो है और दीपावली के दिन ही मैंने बनाई थी। तो पूजा होने से पहले मैंने शुरुआत करी थी और पूजा होने के बाद इसको बनाया है, तो मैंने चूड़ियाँ चेंज करी थी, इसलिए ये चीज़ माइंड मत करिएगा कि अभी चूड़ी दूसरी पहने थे और अभी दूसरी पहन लिया। बताया ना कि कुछ ऐसा रीज़न था जिसकी वजह से मैं ये वीडियो नहीं डाल पा रही थी, लेकिन मैंने कहा आज इस वीडियो को डाल दूं। तो बस चाशनी बन के तैयार हो गई है। मैंने इसमें जितने थे सब डाल दिए हैं, थोड़े से मैंने सूखे बचाए थे क्योंकि बड़े ही अच्छे लग रहे थे क्रिस्पी क्रिस्पी से। ये बन के तैयार हो जाएंगे। इनको करीब करीब 10 मिनट मुझे चाशनी के अंदर डिप करने देना है, उसके बाद इनको बाहर निकाल लेना है।
गाइस, यहाँ पे मैंने ढक्कन लगा के रख दिया था, बस दस मिनट के लिए रखा था। अभी खोल के देखती हूँ तो ये बन करके तैयार हो गए हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। चाशनी भी बहुत ज़्यादा नहीं लगी है इनके ऊपर और थोड़ी सी गीली चाशनी है, बहुत ज़्यादा टाइट वाली सूखी सूखी नहीं कि shakkar pare में जैसे सूख जाती है उस तरह से नहीं। थोड़ा सा गार्निशिंग की है मैंने इनको और बस अब इनको निकाल लिया है प्लेट में, सर्व कर दिया है। मेरे घर जो जो गेस्ट आए थे उनको बहुत पसंद आई ये मिठाई, तो आप भी एक बार इसको बना के ज़रूर देखिएगा। सॉफ्ट सी मिठाई है, बहुत अच्छी है, क्रिस्पी भी है, तो आप भी इस तरह से बनाइएगा ज़रूर। और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी।